नमस्कार मेरा नाम है डॉक्टर पुरूद धवन और आज इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं नारिल पानी के बारे में क्योंकि गर्मी का मौसम शुरू हो गया है लोगों को नारिल पानी बहुत पसंद है मगर किड्टी फिलर पानी की बाडी के अंदर नारिल पानी जब जाता है तो कुछ न कुछ ऐसा होता है जो आप सभी को पता होना चाहिए तो शुरुवात करते है नारिल पानी से, नारिल पानी में बहुत सारे electrolytes हैं, बहुत सारे ताकत हैं, बहुत अच्छा रहता है गर्मी के मौसम में अपनी body के अंदर electrolytes डालने के लिए, क्योंकि ये और ऐसे better work करता है, मगर इस नारिल पानी के अंदर एक और चीज होती है, ज या फिर लड़ू खा रहा है नारिल के, तो उसकी body में potassium की मात्रा बढ़ने लगती है, अभी potassium हमारी body में बनता नहीं है, ये खानी पिनी से हमारी body में और चीजों से भी जा रहा होता है, अब आप ऐसी चीज को ही ले लेते हो, जैसे नारिल ले लिया आपने, जिसके अंद fatigue पैदा करता है, आपका जो hurt है, जो हर second धड़कता है, पूरी body को blood देता है, उस पे इस potassium का बहुत बुरा effect पड़ता है, जब potassium बढ़ता है, आपकी muscles थकती है, तो आपकी hurt की muscles भी थकना शुरू कर देती है, और वो धीरे-धीरे pump करना शुरू करती है, तो शूद में हमें क slow down हो जाता है, कि वो धड़कना बंद का सकता है, इसी वज़ा से अगर आपके blood की report के अंदर potassium की value 7 से plus आ रही है, तो हमें urgent basis पे, emergency basis पे dialysis करवाना पड़ता है, चाहे आपका ketanin level हो या ना हो, पैर में swelling हो, ना हो, कोई फर्क निवरता, उस potassium को body से फटा-फट निकालने के करना पड़ता है, तो इसी वज़ा से जितने भी kidney failure के patient है, उन्हें high potassium चीजों से दूर अखा जाता है, और naril, naril पानी उनमें से एक है, इसी तरह सा केले हो गए, कीवी हो गए, avocado हो गए, dry foods हो गए, good हो गया, इन से भी दूर रहने के लिए काहा जाता है, क्योंकि इन सब के अंदर भी potassium की मातरा बहुत ज़ादा होती है, तो मैं उमीद करता हूँ, इस वीडियो से आप समझ गए होगे, कि क्यों एक kidney failure patient को naril पानी मना किया जाता है, और naril पानी यसी और चीजी जिनके प्रतेश्यम हाई है, उन्हें क्यों मना किया जाता है, फिर भी mind में कुछ भी झाल